गुगल कैमरे के साथ लेटेस्ट आपडेट जो है अवेलेबल हो गया है पोको A5 डिवाइस के उपर Gcam AGC 9.2 के साथ हमने याप पर XML फाइल को इंपोर्ट हिया है और कुछ इस तरह से यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है यापर फॉटो सेंपल को आपके साथ शेयर करने वाले है तो वीडियो को अंतक देखना लाइक एंड शेयर कर सकते हूँ चलन को सब्सकाइब करके घंटी वाला आइकोन को दबाके ओल से लिट करके इंस्टेगाम में भी फॉलो कर सकते हूँ यापर लेटेस्ट गुवल कैमेरा 9.2 का जो बिल्ड है हमने इंस्टोल किया है पोको एफ 5 डिवेस को उपर और काफी इंटरस्टिंग फिचर से यापर अबलेवेल है तो यापर अल्ट वाइड लेंस का जो आप्शन है काम कर जाएगा प्लस मेल लेंस का जो आप्शन है क किया गिया है HDR enhanced mode के साथ जो है better details देखने को मिलेगा प्रो मोट का option है यापर raw photos lens selection का जो आप्शन से एड किया गिया है प्लस यापर exposure को adjust कर सकते हो जो focus से उसे adjust करने का option है manual focus का जो option है काम कर जाएगा यापर जो shutter display उसे भी adjust कर पाओगे even जो ios है इसे भी adjust करने का option है add किया गिया है तो यापर chrome mode का जो option है काम करेगा यापर custom watermark का जो option है add किया गिया है इस option के साथ जो आप custom watermark को enable or disable कर सकते हो यापर जो auto white balance से enable or disable करने का option है आटो वाइड विलेंस के साथ जो पर accurate color देखनों को मिलेगा प्लिस यह पर like a mode का option है like a cinematic effect के साथ जो फॉट को क्लिक कर सकतो और यह पर HDR net का option है काम कर जाएगा instant HDR photo को क्लिक कर सकतो सब सब बड़ीया बात है यापर ultra wide lens के साथ भी यापर HDR mode काम कर जाएगा तो बड़ीया details देखने को मिलेगा बड़ीया quality देखने को मिल जाएगा यापर इस Gcam के साथ XML file के साथ फॉटो पर details को भी इंप्रूब किया गया है यापर portrait mode के गर बात करें तो यापर portrait mode के साथ जो है face reduction का ओप्शेन night side mode का जो option क्या जाएगा एंड यापर nightside mode के साथ जो है ISO photography का जो feature से add किया गया है पलस यहापर promote के साथ जो है raw photos का जो option का जो ऑप्शेन का जो फोटो एस पर मोट को एड किया गया है यहासर आप जहें 360 वाइट अंगल वर्टिकल फोटो खुलिक कर पाओगे यहापर 360 फोटो क्लिक करने के लिए फौटो एस पर मोट भी काम कर जाएगा अलग अपशन के अपर एड किया गया है वीडियो रेकॉर्डिंग के साथ जो है एसे भी option है तो यह पर अल्टोवाइड लेंस के साथ जो है आपर वीडियो रगड़ी आपर काम नहीं करेगा तो यह पर अल्टोवाइड लेंस के साथ जो है यह पर वीडियो रगड़ी जो है आपर काम नहीं कर रहा है आप जो है पर मेल लेंस के साथ जो है वीडियो को रेक एंड यहाँ पर Full HD 4K 8K वीडियो रेकॉर्डिंग का ओप्शन है यहाँ पर 4K 60fps के साथ जो वीडियो को रेकॉर्ड कर सकते हो यहाँ पर 4K 8fps 24fps 30fps 60fps का ओप्शन एंड वीडियो स्टैबलेशन का जो ओप्शन से आपर काम कर जाएगा यहाँ पर Slow Motion का ओप्शन है टाइम लैप्स के साथ जो है यहाँ पर 4K Full HD और 8K टाइम लैप्स का ओप्शन है एड किया गया है तो यहाँ से अब इस Gcam के साथ जो है 8K टाइम लैप्स वीडियो को भी रेकॉर्ड कर पाओगे बाखी यहाँ पर Auto 5x 10x 30x 120x का ओप्शन यहाँ पर Speed and Exposure का जो है एडजेस्ट करने का ओप्शन है एनीवा अभी फिराल जो है कुछ फॉट को क्लिक करते है सबसे बहले यहाँ पर हमने जो है Custom Watermark का जो ओप्शन है यहाँ पर हमने जो है एनेबल किया है और यहाँ पर हम 16-9 के साथ जो है फॉट को क्लिक करने वाले है तो यहाँ पर Custom Watermark का जो ओप्शन है एनेबल है और देख सकती यहाँ पर HDR Enhanced Mode का जो ओप्शन है काम कर जाएगा यहाँ पर Auto Wide Balance के साथ जो है एकुरेट कलर देगनों के मिलेगा नैचरल कलर देगनों के मिलेगा यहाँ पर हम जो है Multiple फॉट क्लिक करने वाले है यहाँ पर हमने यहाँ डीटेल्स देखनों के मिलेगा यहाँ पर 2X के साथ भी फॉट को क्लिक करते है और डिफिनेटली यहाँ पर फॉट प्रोसेसिंग होने के दरहां जो आप क्यामरा लेंस को जो है आपर सुइच नहीं कर सकते हो यहाँ पर 1X, 2X के साथ हम Multiple फॉट को क्लिक करने वाले यहाँ पर Watermark का जो Option एनेबल है, Autowide वेलेंस भी एनेबल है, प्लस यह पर अल्टोवाइड लेंस भी काम कर जाएगा यहाँ पर अल्टोवाइड लेंस के साथ भी अप जो HDR मोड के साथ जो फॉट को क्लिक कर सकते हो, HDR एनेंस मोड के साथ भी फॉट को क्लिक कर सकते हो, ना इस नहीं कर सकते हो, अभी फिराल हमने यह पर जो लाइका मोड को एनेबल कर दिया है, लाइका सिनेमाटिक एफेट के साथ जो हम फॉट को क्लिक करने वाले है, और देख सकते हो यहाँ पर काफी बढ़िया सोशल मेडिया रेडि फॉट क्लिक कर सकते हो, यहाँ पर 1X, 2X क को क्लिक कर रहे हैं, और सभी फॉट के साथ जो है बढ़िया कॉलिटी देखनों के मिलेगा, यहाँ पर हमने फॉकस के रिलेटेट कोई मेजर इशु को जो है नोटिस नहीं किया है, और भी कुछ फॉट क्लिक करते हैं, पोको एफ़ण डिवाइस है हमरे पास, और काफी फ आपर कुछ फॉट को क्लिक करते हैं, यहाँ पर हमने पास है MIE2 डिवाइस है, यहाँ पर सच में जो शाटर इसमिट है, काफी फास्ट है, यहाँ पर फॉट को क्लिक कर सकतो, अभी फिलाल जो है, HDR नेट को बंद करते हैं, यहाँ पर कस्टोम वाटरमाक का जो ऑप्शन ब करते हैं तो यहाँ पर बढ़िया फॉटो देखने को मिलेगा एंड देख सकते हमने आपर मल्टिपल फॉटो क्लिक किया है अई फिराल बात कर लेते हैं आपर जो है फॉटो सैंपल के बारे में तो यहाँ पर आपने एक इस नोटिस किया है फॉटो क्लिक करने के बाद और को क्लिक करना वाणने आपको या फर ब्लाक स्क्राइब से एच्प आफ। इस सक्ता है या पर आप सकते ओ तो प्रण कों Śकी से अब को मिल जाएगा या पर वाटरमाक को साथ HDR mode काम कर जाएगा यहाप पर फॉटो को पर noise को reduce किया गया है मेन कैमरा अल्ट वाइट लेंज को साथ नॉइस को पर noise को reduce किया गया है प्लस better color with better details देखने को मिलेगा एंड यहाप एस्टो mode काम कर जाएगा यहाप लाइक मोट भी काम करता है काफी बढ़िया फॉटो क्लिक कर सकते हो ना यह पर बात कर लेते हैं यह पर जो है पोको f5 device के साथ जो है gcam agc9.2 के साथ जो है xml फाइल को किस तरह से इंपूट करना होगा तो description box में Google camera एंड जो है xml फाइल दोनों का डाउनलोड लिंक पॉवैट कर दूंगा वहाप जाके जो है gcam एंड xml फाइल दोनों फाइल का डाउनलोड लिंक description box में देखने को मिलेगा वहाप जाके दोनों फाइल को डाउनलोड करना होगा तो सब सब बहले गुगल केमार को इंस्ट्रॉल करने के बाद जो है पहले देफा जवाब gcam को उपन करके कुछ पर्मिशन को अलाओ करना पड़ेगा उसके बाद जो है आपर simply यह जो बटन ही इसमें टैप करके यह पर मूर सेटिंग्स का जो ऑप्शन इसमें टैप करना होगा इस ऑप्शन में टैप करना होगा इस ऑप्शन में टैप करने के बाद यह पर चिस सेप एकसेमेल का जो ऑप्शन इसमें टैप करना होगा देन यह पर यह इसका जो ऑप्शन इसमें टैप करके यह पर फाइल प्राइचर कोबन करके अपने जिस भी फोल्डर में XML फाइल को डाउनलोड किया है उस फोल्डर में जाके XML फाइल को सेलेट करके 3. में टाप करके या पर कॉपी और मूफ कर सकतो Simply या पर कॉपी करके Internal Storage में जाके Download फोल्डर में जाके एज़सी 9.2 करके एक फोल्डर क्रियेट हो जाएगा इस फोल्डर में जाके उसको बाद एज़सी फोल्डर में जाके सिंप्ली यह पर पेस्ट कर देना होगा तो एज़सी फोल्डर में जाके इस फोल्डर में जाके सिंप्ली यह पर पेस्ट कर देना होगा उसका फुर्ट स इस बटन में टैप करना होगा, उसके बाद इस option में टैप करना होगा, यह आप आपको XML फाइल को select करके, यह आपर input का जो option इस बेर टैप करते ही, जो UI जो है completely आपर change हो जाएगा, कुछ इस तरह से आप जो है, XML फाइल को import कर सकते हो, thank you very much for watching this video,